कपड़ा व्यवसायी के घर दिनदहाड़े बड़ी लूट को लेकर तेल्हाड़ा बाजार बंद। इस्लामपुर राजद विधायक ने ग्रामीणों से मिलकर घटना पर जताई चिंता। नालंदा जिला के तेल्हाड़ा थाना बाजार इलाके में बीते 3 जनवरी को बदमाशों ने दिनदहाड़े एक कपड़ा व्यवसायी के घर लाखों की लूट को अंजाम दिया था। घटना के 3 दिन बाद भी बदमाश पुलिस से दूर हैं। बदमाशों की पिटाई से जख्मी व्यवसायी की 15 साल की किशोरी अचेत हो गई थी, जो पटना में इलाजरत है, जहां बच्चे की हालत नाजुक बनी हुई है। इस घटना के विरोध में इलाके के व्यवसायियों ने अपनी अपनी दुकानें आज बंद रखी। लोग त्वरित कार्रवाई करने की मांग कर रहे हैं। वहीं घटना की जानकारी मिलने के बाद आज इस्लामपुर राजद विधायक राकेश कुमार रौशन घटना स्थल पर पहुंचकर स्थानीय व्यवसायियों एवं ग्रामीणों से मुलाकात की और मामले की निंदा करते हुए घटना में शामिल बदमाशों पर जल्द कार्रवाई करवाने की बात कही। उन्होंने कहा कि इस घटना में जो लोग भी शामिल हैं उन्हें जल्द सलाखों के पीछे भेजा जाएगा।
देखिए, ये कांड तो बहुत ही दुखद है, क्योंकि तेल्हाड़ा बाजार है और बाजार में दिन में इस तरह की घटना होना, वो भी मुख्य सड़क पर, ये बहुत ही बिल्कुल ही इसकी जितनी निंदा की जाए कम होगा। और जिस तरह की घटना इनके परिजन बता रहे हैं, उससे यही प्रतीत होता है कि या तो लूट के उद्देश्य से या फिर कोई दूसरा उद्देश्य भी हो सकता है, जो कि लड़की से बात करने के बाद पता चलेगा। इनके घर में लोग घुसा है और डकैती भी हुआ है, जिसका सारा विवरण दे रहे हैं लोग। और घटनास्थल पर भी आप आए होंगे तो देखे होंगे कि पहले से सामान वगैरह सब बिखरा हुआ है। पुलिस कार्रवाई करेगी, क्योंकि अभी जो हमारी बिहार की सरकार है, कार्रवाई की सरकार है और सुनवाई और कार्रवाई में हम लोग विश्वास रखते हैं। इसलिए आपके माध्यम से हम इनके परिजन को और तेल्हाड़ा वासियों को आश्वस्त करना चाहते हैं कि ये जो घटना हुआ है, घटना का कारण और घटना में जिनकी संलिप्तता है, सब लोगों की जानकारी बहुत जल्द मिलेगा और पुलिस उनको कार्रवाई करके कानून के शिकंजा में बांधने का काम करेगी।
सर, इसको लेकर तेल्हाड़ा बाजार भी पूरा बंद था कल।
तेल्हाड़ा बाजार बंद है तो मैं तो अभी बाजार में नहीं गया हूँ, व्यवसायी से भी मिलता हूँ, लेकिन है ऐसा कि बाजार बंद कर देने से समस्या का सिर्फ निदान नहीं हो सकता, क्योंकि कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है।
अगर आपको नालंदा दर्पण पर दिखाई गई खबरें पसंद आती है तो इस चैनल की खबरों को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें और बेल आइकन दबा लें ताकि नालंदा से जुड़ी खबरें आप तक सबसे पहले पहुंचे।